नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart study यूट्यूब चैनल पर। साथियों, दिल्ली पुलिस के लिए अब बहुत ही कम समय जो है आपके पास शेष रह गया है, केवल पाँच दिन। तो अब आपको साथियों केवल एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस पढ़ने हैं, वो क्वेश्चंस जो आपसे पूछे जाएंगे आपके पेपर में। आज की इस क्लास में gk gs के टॉप 50 क्वेश्चंस लेकर आए हैं और ये क्वेश्चंस आपको पूरा देखना है क्योंकि ये क्वेश्चंस आपको आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। बिना देरी किए हुए क्लास शुरू करेंगे। सभी साथी क्लास को एक लाइक कर दीजिएगा, क्लास पसंद आए तो अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा और आप में से कोई भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। देखिए क्लास का पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है कि निक्षालन और ऑक्सीकरण द्वारा निर्मित मृदा कौन सी होती है। यानी निक्षालन और ऑक्सीकरण के द्वारा जो मिट्टी का निर्माण होता है वो मिट्टी कौन सी होती है। तो राइट आंसर होगा साथियों ऑप्शन नंबर सी, मखराला मिट्टी। याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुर्जरों को किस शासक ने पराजित किया था। तो देखिए जो गुर्जर थे, गुर्जर शासक, उनको किन्होंने या किन शासकों ने पराजित किया था। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हर्षवर्धन ने। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध सूफी सलीम चिश्ती ये रहते थे कहाँ। तो प्रसिद्ध सूफी सलीम चिश्ती जो है ये कहाँ रहते थे। याद रखिए साथियों फतेहपुर सिकरी में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें साथियों क्लास बिल्कुल आपको सुपर फास्ट करवाएंगे क्योंकि समय आपके पास नहीं है और अब जो है ना आपको समय बचाना है और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करना है कम समय में। अगला क्वेश्चन है, मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राज्यवेद जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था। तो देखिए मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राज्यवेद जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था। तो देखिए करेक्ट होगा अवंती के राजा, अवंती नरेश के पास। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो याद रखिए हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी। तो राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए, उचित समतावादी। अगला क्वेश्चन है, सांची क्यों विख्यात है। तो साथियों सांची देखिए किस लिए विख्यात है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए बौद्धों का पवित्र स्थल है सांची और यहाँ पर सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है। याद रखिए सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप के लिए सांची जो है प्रसिद्ध है, विख्यात है। अगला क्वेश्चन है, शाहजहां ने किसे मलका ए जमानी की उपाधि दी। यानी मुगल शासक शाहजहां ने मलका ए जमानी की उपाधि किसे दी थी। तो राइट होगा साथियों मुमताज महल को। मुमताज महल जिनका असली नाम था Arjumand Bano Begum, option number A right होगा। अगला है, मुस्लिमों को सेना में नियुक्त करने वाला विजयनगर का प्रथम शासक कौन था। यानी विजयनगर का वह प्रथम शासक जिन्होंने मुस्लिमों को सेना में नियुक्त किया था? तो विजयनगर साम्राज्य जिसकी स्थापना 1336 ईस्वी में हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने मिलकर किया था। और देखिए विजयनगर साम्राज्य में मुस्लिमों को सेना में नियुक्त करने वाले जो प्रथम शासक थे वो थे साथियों कौन? तो देवराय प्रथम। Option number A right answer होगा। अगला है, हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी है? तो देखिए हिंदू विधि पर लिखी गई ये पुस्तक है मिताक्षरा, और साथियों इसके लेखक कौन है? तो विज्ञानेश्वर। याद रखिए ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, विज्ञानेश्वर। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के संदर्भ में एरीपति का अर्थ क्या था? काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो साथियों आपको यहाँ याद रखना है, देखिए दक्षिण भारत के संदर्भ में एरीपति का अर्थ क्या था? तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए, जलाशय की भूमि। याद रखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जलाशय की भूमि करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखिए, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? यानी हड़प्पा सभ्यता के बारे में इनमें से कौन सा एक कथन सही कहा गया है? तो देखिए उन्हें अश्वमेध की जानकारी थी, ये गलत है। गाय उनके लिए पवित्र थी, ये भी गलत है। ऑप्शन नंबर सी सही है कि उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया था, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बोडियार कहाँ के शासक थे? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। तो देखिए बोडियार कहाँ के शासक थे? राइट होगा ऑप्शन नंबर ए, मैसूर रियासत के। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो साथियों देखिएगा, शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो याद रखिए करेक्ट होगा औरंगजेब ने, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच किसने समझौता कराया था? तो 1916 में एनी बेसेंट, बाल गंगाधर तिलक ने मिलकर जो है साथियों मुस्लिम लीग, माफ करना, देखिए होम रूल लीग की स्थापना की थी, ये भी आपको याद रखना है। और 1916 में ही मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच किसने समझौता कराया था? तो एनी बेसेंट ने, option number C right answer होगा। अगला है, कौन सा राजवंश हूनों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ? तो देखिए कौन सा राजवंश है जो कि हूनों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ था? तो करेक्ट आएगा गुप्त शासक, गुप्त राजवंश, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई थी? तो साथियों बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ब्रह्म समाज जिसकी स्थापना 1828 ईस्वी में राजा राममोहन राय ने की थी। अगला है, चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय को किसने पराजित किया था, यानी किसने हराया था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? याद रखिए नरसिंह वर्मन प्रथम ने, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, अकबर द्वारा बनवाए गए उपासना भवन या पूजा गृह का क्या नाम था? तो देखिए अकबर ने जो उपासना भवन या पूजा गृह बना बनवाया था उसका नाम था इबादत खाना, option number C. Next question है, दिल्ली का सुल्तान जो भारत के नहरों नहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। तो दिल्ली का वह सुल्तान कौन है जिन्होंने भारत के नहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण किया था? तो राइट आंसर होगा Firoz Shah Tughlaq, option number C.
नेक्स्ट है, संवाद कौमुदी पत्र के संपादक कौन थे? साथियों देखिएगा, संवाद कौमुदी पत्र के संपादक कौन थे? तो याद रखिएगा Raja Ram Mohan Roy, option number A. Next है, भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो साथियों देखिएगा, भारतीय संविधान कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो याद रखिएगा एकल नागरिकता, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, एकल नागरिकता। अगला क्वेश्चन है, चोलों की पहली सामुद्रिक विजय श्रीलंका विजय करने एवं नौसेना के गठन का श्रेय किसको है? तो करेक्ट होगा साथियों राज राजा प्रथम को, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? यह क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को, जो कि मोहम्मद गोरी का गुलाम था। अगला है, भारत में जनप्रिय संप्रभुता है क्योंकि देखिए भारत के संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है इन शब्दों से। किन शब्दों से भारत की प्रस्तावना, संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है ये बताना है। तो राइट होगा ऑप्शन नंबर डी, हम भारत के लोग। अगला क्वेश्चन है, मराठों एवं अफगानों को मनसबदारी प्रथा में शामिल करने वाला प्रथम मुगल शासक कौन था? तो देखिए राइट आंसर होगा साथियों Jahangir, option number A. Haldi Ghati युद्ध जो 1576 में हुआ था, इसके पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो साथियों हल्दी घाटी का युद्ध ये अकबर और महाराणा प्रताप के सेनाओं के मध्य लड़ा गया था और इसके पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य ये था कि महाराणा प्रताप को अपने अधीन में लाना, option number A. Next question है, कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो देखिए इनमें से वो कौन सा राज्य है जो सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर डी, उत्तर प्रदेश। भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के किस भाग में दिया गया है? तो साथियों ध्यान दीजिएगा, भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के किस भाग में दिया गया है? तो भाग चार का क में, ऑप्शन नंबर बी। और अनुच्छेद पूछे तो इक्यावन का ए या क में। आज का अगला क्वेश्चन है, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो साथियों देखिएगा, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ जो है ये सामवेद को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर डी। वह शासक कौन था जिसने राज्य सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो याद रखिए सम्राट अशोक, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक होती है? तो वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति होती है? तो भारत के राष्ट्रपति की, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितनी निर्धारित की गई थी? तो शारदा एक्ट जो कि उन्नीस सौ उनतीस में पारित हुआ था और साथियों इसके अंतर्गत लड़कियों की विवाह की उम्र थी चौदह वर्ष और लड़कों का अठारह वर्ष, यानी करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर बी चौदह एवं अठारह वर्ष। अगला क्वेश्चन है, किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था? तो देखिएगा सोमपुर महाविहार का निर्माण किसने कराया था? करेक्ट होगा साथियों धर्मपाल ने, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में देश का भीषणतम अकाल 1942-43 में कहाँ पड़ा?
तो साथियों देखिए, बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में देश का भीषणतम अकाल 1942-43 में कहाँ पड़ा था? तो करेक्ट आएगा बंगाल में। बंगाल करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए। पुर्तगालियों ने भारत में सर्वप्रथम कहाँ फैक्ट्री स्थापित की थी? तो देखिएगा, पुर्तगालियों ने सर्वप्रथम कहाँ पर फैक्ट्री स्थापित की थी? तो कालीकट में। Option number B right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित किस शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है? तो इनमें से कौन सा शहर है जहां पर अशोक का शिलालेख नहीं है? तो गिरनार में भी है, कंधार में भी है और टोपरा में भी है। पाटलिपुत्र से अशोक का शिलालेख नहीं प्राप्त हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया? तो देखिएगा, गीता रहस्य नामक ग्रंथ जो है ये साथियों बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखा गया, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, 1907 के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो राइट आंसर होगा option number A, doctor Rash Behari Bose ने। साथियों देखिए, ये जो 1907 वाला कांग्रेस का सूरत अधिवेशन है, इसमें कांग्रेस दो भागों में बट गया था, ठीक है, याद रखना, नरम दल और गरम दल में। अगला क्वेश्चन है, भारत भारती के रचनाकार कौन है? तो देखिए, भारत भारती के रचनाकार कौन है? राइट आएगा option number D, Maithili Sharan Gupt. अगला क्वेश्चन है, महापुरुषीय धर्म एक शरण संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो देखिएगा, महापुरुषीय धर्म यानी एक शरण संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर डी, शंकरदेव। निम्नलिखित में से किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? तो साथियों इनमें से वो कौन से सुल्तान थे जिसके दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? याद रखिएगा Firoz Shah Tughlaq, option number D. अगला क्वेश्चन है, मुगल प्रशासन में मुहतसिब क्या था? तो ध्यान से देखिएगा, मुगल प्रशासन में मुहतसिब क्या होता था? तो लोक आचरण अधिकारी, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, 1935 के भारत सरकार अधिनियम की कौन सी एक विशेषता नहीं थी? तो 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है साथियों, इसमें कौन सी एक विशेषता नहीं थी इसकी? तो देखिए, द्विसदनीय विधानमंडल, प्रांतीय स्वायत्तता और एक ही एक अखिल भारतीय संघ, ये तीनों तो था, लेकिन केंद्र की साथ ही राज्यों में द्वैध शासन ये नहीं था। तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। अगला है, उदारवादियों की कार्य पद्धति के साधन क्या थे? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो याद रखिए, उदारवादियों की कार्य पद्धति के साधन थे प्राचना, याचना व विरोध, प्रार्थना, याचना व विरोध। नेक्स्ट है, शक संवत का प्रारंभ किस सम्राट के शासनकाल में 78 ईस्वी में हुआ था? तो देखिएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हर्षवर्धन। शक संवत का पूछा है, याद रखिएगा सभी साथी, ऑप्शन नंबर सी हर्षवर्धन। एक सेकंड साथियों, एक सेकंड, यहाँ पर गड़बड़ हो गया, हर्षवर्धन नहीं कनिष्क आएगा ना। देखिए 78 ईस्वी में शक संवत का प्रारंभ कनिष्क ने किया था, कुषाण वंश के शासक कनिष्क। साथियों कनिष्क जिनको जो है ना क्या क्या माना जाता है, तो कनिष्क को द्वितीय अशोक के नाम से भी जाना जाता है, यह भी आपको याद रखना है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कनिष्क। चलिए आगे देखिएगा, अगला है सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति संबंधित है किससे? तो देखिएगा सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति का संबंध किससे है, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जरूर याद रखिएगा। देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा वारन हेस्टिंग्स से, option number A. Next question है, शून्य की खोज किसने की?
तो ध्यान से देखिए, शून्य की खोज या आविष्कार किसने किया था? तो राइट होगा आर्यभट्ट ने, ऑप्शन नंबर बी आर्यभट्ट। अगला, इनाम भूमि किसे दिया जाता था? तो साथियों देखिए, इनाम भूमि किसे दिया जाता था? तो विद्वान और धार्मिक व्यक्ति को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाट्य शास्त्र की रचना किसने की थी? तो देखिए, नाट्य शास्त्र की रचना किसने की थी? तो याद रखिएगा भरत मुनि ने, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। साथियों आज के क्लास में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, टोटल आपको 50 प्रश्न करवाए हैं और स्पेशली बिहार पुलिस कांस्टेबल 2023 के लिए। आप में से कोई भी साथी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। चैनल के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासेस आपको मिल जाएंगे, जाइए और जाकर देख लीजिए। और साथियों ऑल द बेस्ट, आप सभी को बिल्कुल अच्छे से पेपर करके आइएगा, क्योंकि इस बार जो है आपको एक सीट पक्की करनी है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।